वीडियो का टाइटल देखकर आप लोगों के दिमाग में आ रहा होगा कि LK Soni कानून की बात करते करते वाला कहाँ पहुँच गए। भाई आज भी कानून की बात ही हम करेंगे। आज हम NDPS_ACT के बारे में थोड़ी चर्चा करेंगे। NDPS_ACT के थ्रू मैं charas और ganja में क्या डिफरेंस होता है ये आपको समझाऊँगा, क्योंकि अगर आप NDPS_ACT को समझना चाहते हैं तो साइकोट्रोपिक सब्सटेंस को आपको अच्छे से समझना चाहिए। साइकोट्रोपिक सब्सटेंसेस यानी नशीले पदार्थ, ठीक है, और charas और ganja क्या है? नशीले पदार्थ हैं। तो ये कानून बनाया गया साइकोट्रोपिक सब्सटेंसेस के लिए। अब साइकोट्रोपिक सब्सटेंस क्या होते हैं, इसका बेसिक मीनिंग आपको पता होना चाहिए। यानी ऐसी चीज़ें जो हमारे मूड को, थॉट्स को, परसेप्शन को, एक बिहेवियर को चेंज कर दे। यानी हमारे जो गॉड ने माइंड दिया है, यानी जिसको हम सॉफ्टवेयर ऑफ द बॉडी कहते हैं, उसके साथ छेड़छाड़ कर दे। अब दो तरह के लोग होते हैं इस दुनिया के अंदर। एक तो वो जो प्रॉब्लम्स की आँख में आँख डालकर उसे रिजॉल्व करते हैं और उसका सामना करते हैं, अपनी लाइफ को सेट करते हैं। और एक वो लोग होते हैं जो अ, थोड़े बुजदिल तरह के लोग होते हैं, यानी जो अपनी प्रॉब्लम्स को फेस करने की बजाय उनसे आंख चुराते हैं, उनसे मुंह मोड़कर नशीले पदार्थों का सहारा लेके अपनी भी ज़िंदगी बर्बाद करते हैं और अपने परिवार की भी ज़िंदगी बर्बाद करते हैं। तो दोस्तों, क्या इन चीज़ों का यूज़ करना चाहिए? एक जनरल बात कर रहा हूँ, नहीं, बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये चीज़ें प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं करती, प्रॉब्लम से आपका ध्यान भटका देते हैं। प्रॉब्लम तो वहीं की वहीं खड़ी रहती है और बल्कि आपको फाइनेंशियली, ठीक है, आपको काम करने के लायक नहीं छोड़ती। यानी उसके बाद अगर आपने इनका सहारा लेना शुरू कर दिया तो मैंने ये देखा है कि ऐसे लोग कोई भी काम करके काम नहीं कर सकते हैं, जिससे क्या होगा, उनकी फाइनेंशियल प्रॉब्लम दिन ब दिन बद से बदतर होती जाती है और वो तो सफ़र करते ही करते हैं, साथ में उनका परिवार भी दुख भोगता है, दुख उठाता है, उनके बच्चों का करियर ख़राब हो जाता है और उनके बच्चों का जो फ्यूचर, अपने जो, जो पर्सन अपने बच्चों के फ्यूचर के बारे में नहीं सोच के अपनी प्रेजेंट प्रॉब्लम से ध्यान भटकाने के लिए इनके, इनके इन पदार्थों का यूज़ करता है, तो उसको हम, अ, बुज़दिल ना बोलें तो और बताइए क्या बोलेंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करेंगे charas और ganja। NDPS_ACT के पर्पस के लिए मैं charas और ganja में डिफरेंस करूंगा। अगर NDPS_ACT आपके सिलेबस में है, आप एग्जाम दे रहे हैं कोई और NDPS_ACT आपके सिलेबस में है तो बहुत काम आएगा। आप प्रैक्टिस करते हैं प्रैक्टिकल लाइफ के पॉइंट ऑफ व्यू से भी charas और ganja में डिफरेंस आपको बहुत काम आएगा। प्रैक्टिकल लाइफ में डेली बेसिस पे आपको ये डेफिनेशन, ये जो वीडियो है, इसकी जो नॉलेज है वो बहुत काम आने वाली है। आइए शुरू करते हैं। साथ ही साथ आपको, अ, ये जो डेफिनेशन आज हम सीखेंगे ये तो यूज़फुल होगी ही, बाकी जो एक्ट की स्कीम है, NDPS_ACT की स्कीम है, उसके चैप्टर्स हैं। चैप्टर 1 प्रिलिमिनरी की बात करा, करेगा और चैप्टर नंबर 4 में ऑफेंसेस एंड पेनल्टीज इस एक्ट के अंदर क्या-क्या होती हैं, उनके प्रोसीजर्स क्या-क्या होते हैं। सबसे बा-, ज़्यादा ध्यान आपको देना चाहिए इस लिस्ट के ऊपर, यानी साइकोट्रोपिक सब्सटेंस के बारे में आपको कंप्लीट नॉलेज चाहिए तो आप इस बेयर एक्ट से इस इस शेड्यूल को पढ़ेंगे और इस शेड्यूल में जो लिस्ट दी है इसकी, इसके ऊपर मैं फर्दर फ्यूचर में और भी वीडियोस बनाऊंगा। अगर आप चैनल्स को सब्सक्राइब करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता जाएगा। यानी ये सब चीज़ें एक आम आदमी को भी सीखनी चाहिए, उसको भी पता होना चाहिए कि गलती से अगर वो चीज़ें उसके पास आ गई और उसको पता होना चाहिए कि क्या कॉन्सिक्वेंसेस, क्या इफ़ेक्ट्स इसके हो सकते हैं। तो कोई आपका बेवकूफ़ ना बना दे, कोई आपका बुद्धू ना बना दे और इस एक्ट में फंसा ना दे आपको। तो एक आम आदमी को भी इस एक्ट की नॉलेज थोड़ी बहुत होनी चाहिए। तो मैं अपने इस चैनल के थ्रू, अपने इन वीडियोस के थ्रू आपको काफ़ी कुछ इस एक्ट के बारे में नॉलेज देने वाला हूँ। लेकिन अगर आपको सिस्टमेटिक तरीके से इस एक्ट को सीखना है, एक एक वर्ड आपको क्लियर करना है, तो मैं आपको अपना व्हाट्सएप नंबर दे रहा हूँ। इस व्हाट्सएप नंबर पर आप मुझे मैसेज करेंगे तो मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे मेरी सिस्टमेटिक क्लासेस इस एक्ट के ऊपर आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप सिर्फ एक व्हाट्सएप करिए, आगे का प्रोसीजर मैं आपको बताऊंगा। आइए दोस्तों शुरू करते हैं। NDPS act के एक सेक्शन हम पढ़ेंगे, Section 2, जिसमें charas और ganja को वहाँ पे डिफरेंशिएट करके बताया है। देखो दोस्तों, अगर मैं ये कंसेप्ट समझाने के लिए सिर्फ किताबी बात करूंगा तो शायद आपको ना मज़ा आएगा ना ही नॉलेज आपकी मिलेगी। एक होता है ये पौधा, cannabis का पौधा माना जाता है, इसको भांग अगर हिंदी में बोलते हैं, भांग का पौधा होता है। अब ये डिफरेंट स्टेट्स में इसकी क्वालिटी अलग-अलग होती है। उत्तराखंड में भी पाया जाता है, नेपाल से भी आता है और हिमाचल प्रदेश में भी होता है। अब इस पौधे में से, जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूँ, एक दूध को आप डिफरेंट तरीके से यूज़ करते हो। दूध की आप गर्म कर देते हो, उसकी दही जमा देते हो, दही को आप बिलो, उसको, उसका आप बिलो कर, उसको रिड़क कर आप उसका मक्खन बना देते हो, मक्खन से आप घी बन जाता है, घी के उसके बाद हर स्टेज पे वेस्टेज प्रोडक्ट बचते रहते हैं। तो इसी तरह से इस पौधे को मसला जाता है। जब मसलते मसलते उसमें से कुछ पदार्थ निकलते हैं, कुछ चिपचिपा पदार्थ निकलता है, कुछ उसमें से ऑयल्स निकलते हैं और कुछ वेस्टेज बच जाते हैं। तो जो नशे करने वाले लोग हैं, इस पौधे के हर एक रेजिड्यू को, हर एक पार्ट को वो नशों के लिए यूज़ करते हैं, लेकिन उसका फिर टेक्निकल नेम हर स्टेज पे अलग-अलग हो जाता है। जैसे आप दूध को जमाते हो, पहले दूध होता है, फिर वो दही होता है, दही के बाद वो मक्खन बन जाता है और मक्खन के बाद फिर उसका घी बन जाता है। तो घी का अल्टीमेट जो प्राइस होता है, सबसे महंगी चीज़ जो डेयरी प्रोडक्ट में घी की मानी जाती है। तो इसी तरह से इस पौधे से भी, पौधे को पहले हाथ से मसला जाता है और हर स्टेज पे जो उसके रेजिड्यू बचते जाते हैं, यानी जो उसके अवशेष बचते जाते हैं, उनका टेक्निकली अलग-अलग नाम होता जाता है। तो सबसे पहले आपको इस पौधे की जानकारी लेनी चाहिए, जिसकी पिक्चर मैं स्क्रीन पे आपको शो कर रहा हूँ। आइए आगे बढ़ते हैं। यानी जब उस पौधे को ऐसे हाथ से मसलते हैं तो इस, इस तरह से ब्लैक कलर का एक चिपचिपा पदार्थ निकलता है, ठीक है।
इस तरीके का। फिर इसमें से इसका फिर ऐसा मसलने के बाद जो रेजिड्यू बच जाता है, फिर इसको फर्दर वो मसलते हैं तो इसमें से एक तेल भी निकलता है, ऑयल भी निकलता है। तो हर स्टेज का जो एंड प्रोडक्ट होता है उसका टेक्निकली नेम और जो रेजिड्यू बचता है, जो अवशेष बचता है, उसका टेक्निकल नाम अलग अलग हो जाता है। उसको किसी को चरस कहेंगे, किसी को hashish oil कहेंगे, किसी को गांजा कहेंगे, ठीक है। तो और जो आ, मुझे कोई बता रहा था कि उत्तराखंड की साइड से और जो पौधे को ऐसे एज it is वो पौधे को सुखा देते हैं और सुखाकर उसे फिर चिलम में, बीड़ी में भरकर वो यूज़ करते हैं, तो उसको एज it is एक गांजा भी कह देते हैं। तो कई सारे नाम है, cannabis, hemp, marijuana, charas, hashish, hashish oil, तो कई सारे ये नाम हैं जो कि एक आम आदमी को कंफ्यूज करते हैं। अगर आप इस एक्ट को सीखना चाहते हैं तो आपको इस इन सब चीज़ों के बारे में थोड़ी बहुत नॉलेज होनी चाहिए और ये सब चीज़ें हमारी हेल्प करता है NDPS act का Section 2। आइए उसे Section 2 की लैंग्वेज के हिसाब से इनमें क्या डिफरेंस है आइए सीखते हैं। लीगल डेफिनेशन से जाने से लीगल डेफिनेशन के पास जाने से पहले मैं इसको थोड़ा सा और एक आम आदमी की भाषा से सिखाना चाहता हूँ। Bud of the cannabis plant that has been dried to smoke, यानी जो cannabis plant के जो पौधा होता है उसको जो सुखाकर, उसके जो फूल को, उसके पत्तों को सुखाकर जो उसको फिर चिलम में भरकर पीते हैं उसे गांजा कह देते हैं। और resin एक्सट्रैक्ट यानी उस चीज़ के उस पत्ते को मसल कर उसके जो प्रोडक्ट को ऐसे ऐसे हाथ से मसल कर उसमें से जो चिपचिपा पदार्थ निकाल देते हैं, उस काले काले प्रोडक्ट को, उस चिपचिपे पदार्थ को, उस resin एक्सट्रैक्ट को कहते हैं चरस, ठीक है। तो ये तो हुआ एक आम आदमी के पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से हम जानना चाहेंगे कि Section 2 डिफाइन करता है चरस और गांजा। Section 2 clause 3 cannabis define करता है। और ये जो गांजा वर्ड है ना, ये संस्कृत का वर्ड है, Sanskrit word for dried marijuana, यानी मैरिजुआना को जब ड्राई कर देते हैं, सुखा देते हैं, तो सूखे हुए पौधे को बोलते हैं गांजा। चलो एक बारी हम Section 2 क्लोज 3 की डेफिनेशन को यहाँ पर पढ़ेंगे। Cannabis hemp, तो cannabis और hemp में क्या डिफरेंस होता है? Hemp is term used to classify varieties of cannabis, यानी इसमें इंटॉक्सिकेटेड, नॉन इंटॉक्सिकेटेड कई तरह के पौधे होते हैं। हर एक पौधा, कुछ पौधे इसमें ज़्यादा नशीले होते हैं, कुछ कम नशीले होते हैं, कुछ का यूज़ दवाइयों में होता है, कुछ का यूज़ नशीले पदार्थों में होता है, तो कुछ इंडस्ट्रीज़ में भी यूज़ होते हैं, कॉस्मेटिक्स वगैरह में, दवाइयों में, कई तरह की दवाइयों में यूज़ ये सब चीज़ें होती हैं। तो hemp एक जनरल टर्म है, ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ cannabis के लिए वर्ड यूज़ होता है। तो यहाँ हम ये वर्ड इंटरचेंजेबली यूज़ कर रहे हैं, यानी इन दोनों वर्ड्स को एक ही तरह मान रहे हैं। आइए दोस्तों आगे शुरू करेंगे। Cannabis hemp मीन्स, एक बारी इन, देखते हैं, तीन तरीके से डिफाइन किया गया है cannabis को और hemp को।
Charas that is separated resin, यानी उसको मसल कर, यानी उस पौधे को मसल कर जो चिपचिपा पदार्थ, resin का मतलब होता है चिपचिपा पदार्थ तो निकालते हैं, इन व्हाटएवर फॉर्म, यानी किसी भी फॉर्म में, वेदर क्रूड और purified, यानी वो एज it is crude है, यानी उसको और ज़्यादा फर्दर, यानी उसको जितना आप मसलोगे उसका purified, अ, जो स्वरूप है वो आपके सामने आता जाएगा। Obtained from the cannabis plant and also includes concentrated preparation and resin known as hashish oil, यानी इसको और ज़्यादा आप मसलोगे तो उसका और, अ, बढ़िया वाला जो पदार्थ है वो निकल के आएगा और उसमें से फिर ऑयल निकल जाता है। जब वो ऑयल निकल जाता है तो उसको और ज़्यादा कंसनट्रेटेड कहते हैं। यानी इसको हम, अ, एक आम आदमी की भाषा में और समझाने की कोशिश करूँ तो आजकल सोशल मीडिया पे मीम्स चलते हैं कि एक महँगा नशा, हाई क्वालिटी का नशा, सस्ता नशा, यानी जो ऑयल होगा, ये जो लिक्विड ऑयल होगा ये सबसे महँगी चीज़ होगी। वो काला काला चिपचिपा पदार्थ जिसको आप इसकी ऐसी गोलियाँ बना देते हैं, आपने देखा भी होगा टीवी में, फिल्मों में, तो उसको चरस कह देते हैं, ठीक है। तो जैसे जैसे आप उसको प्यूरिफाई करते जाओगे उसकी कीमत बढ़ती जाएगी और लास्ट में उसमें से कुछ लिक्विड निकलेगा, वो लिक्विड इसमें सबसे महँगी चीज़ है। गांजा इनमें सबसे सस्ती चीज़ है। Ganja that is use the flowering और fruiting tops of the cannabis plant excluding the seeds and leaves when not compared by the tops by whatever name they may known or designated, यानी किसी भी तरीके से उस पौधों को आपने सुखा के यूज़ कर रहे हो, उसमें से पहले आपने चरस निकाल ली, फिर जो बच गया ऑयल निकाल लिया, वो सब रेजिड्यू बच गया, उसको सुखा के फिर आपने यूज़ कर रहे हो, या बिना उसको चरस एक्सट्रैक्ट किए, अ, जो लो क्वालिटी का जो ये, अ, चीज़ें होती हैं जिसमें आप डायरेक्टली उस पौधे को सुखा के, अ, बेच देते हैं, तो उसको हम गांजा कह देते हैं। Any mixture with और without any neutral material of any of the above forms of cannabis और cannabis और, और and drink prepared there from, यानी इन चीज़ों का कुछ भी मिक्सचर करके एक, एक चीज़ को दूसरे के साथ मिक्स करके, यानी गांजा को चरस के साथ मिक्स करके, ऑयल को उन, उनसे कुछ ड्रिंक बना के, किसी भी तरीके से वीड बना के, कोई भी चीज़ आप बनाते हो उसका, यानी कोई भी एंड यूज़ प्रोडक्ट उसका बनाते हो, इन सब चीज़ों को यूज़ करके, गांजा को, hashish oil को, लिक्विड को या उस चरस को, आप उन सब चीज़ों को यूज़ करके कुछ एंड प्रोडक्ट बनाते हो, यानी कंज्यूमेबल चीज़ कोई बनाते हो, तो वो सी डेफिनेशन में आ जाएगा। तो ए बी सी, तो इन तीनों डेफिनेशंस को आपको ध्यान से पढ़ना चाहिए। तो चरस और गांजा में क्या डिफरेंस होता है, जैसे मक्खन और घी में डिफरेंस होता है, यानी एक अल-, एक, अ, डिफरेंट स्टेज है, एक स्टेज को हम गांजा कह रहे हैं और उस, दूसरी स्टेज को हम चरस कह रहे हैं। चरस महँगा होगा, गांजा उससे सस्ता होगा, और उन चीज़ों को मिला के कोई कंज्यूमेबल चीज़ बना रहे हो, यानी मिक्सचर कोई चीज़ बना रहे हो, तो उसको भी cannabis की डेफिनेशन में, यानी hemp की डेफिनेशन में हम मानते हैं। तो वीडियो को देखकर और सुनकर आपको शायद चरस और गांजा में डिफरेंस पता चला होगा। NDPS act आप पढ़ते हैं तो आपको ये डिफरेंस जरूर पता होना चाहिए। यानी चरस एक हाई क्वालिटी का है गांजा से, और hashish oil चरस से भी हाई क्वालिटी की चीज़ है। तो ऊपर से शुरू करें तो सबसे ऊपर जो महंगी चीज़ होगी वो hashish oil होगी, उसके बाद चरस है और उसके बाद गांजा है, और फिर एंड प्रोडक्ट आता है उसमें उसका डिफरेंट जो भी हमने ए और बी में चीज़ें यूज़ की हैं उनको मिक्स करके कोई एंड प्रोडक्ट बना रहे हैं, कंज्यूमेबल चीज़ जो बना रहे हैं नशे करने के लिए, तो उसको हम एनी मिक्सचर कहेंगे। यानी ए में आ जाए, बी में आ जाए, सी में आ जाए, ये तीनों ही चीज़ें cannabis की डेफिनेशन में, hemp की डेफिनेशन में आ जाती हैं। I hope आपको ये आज का ये लेक्चर समझ में आया होगा, कंसेप्ट समझ में आया होगा। कोई भी डाउट है आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं nine eight one eight zero five zero two five two पर। चैनल को आप सब्सक्राइब करेंगे तो मैं लिस्ट वन पर आगे भी वीडियोस आपके लिए बनाऊंगा। That's it for this session. Thank you very much for watching and listening. Take care of yourself, और इन चीज़ों से आपको दूर रहना है। शाबाश।